तो आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि आप ms word में इस तरह का passport size photo कैसे बना सकते हो, जैसा कि अभी आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हो। तो अगर आप भी चाहते हो इस तरह का ms word में passport size photo बनाना कुछ इस तरह से फोर बाई सिक्स में, तो उसके लिए सिर्फ आपको इस वीडियो को पूरा देखना है और आप इसे बनाना सीख जाएंगे। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजा कुमार और आप देख रहे हो आपका अपना YouTube channel advance tech Raja. तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस तरह का passport size photo बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना जो ms word है उसको आपको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास अभी वर्ड है, तो मैं इसे यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे आप इसे ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आपको ब्लैंक पेज पे क्लिक करना है और ब्लैंक पेज पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो ब्लैंक पेज है यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले हम जो ये पेपर का साइज है उसको लेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे लेआउट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से साइज पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम लेंगे फोर बाई सिक्स का, क्योंकि हम फोर बाई सिक्स में passport size photo बनाने वाले हैं। तो हम यहाँ पे फोर बाई सिक्स को सिलेक्ट कर लेंगे। तो जैसे आप फोर बाई सिक्स पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो फोर बाई सिक्स का जो पेपर है वहाँ पे ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे हम सबसे पहले एक इमेज ऐड करेंगे जिसको कि हम passport size photo में कन्वर्ट करने वाले हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पे इंसर्ट पेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ से पिक्चर पे क्लिक करेंगे और यहाँ से दिस डिवाइस पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पूछेगा कि आपको कौन सा फोटो को जो passport size photo में कन्वर्ट करना है। तो मेरे पास एक इमेज है तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से मैं इंसर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे आप इंसर्ट करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो फोटो है वो इंसर्ट हो चुका है। लेकिन अभी आप इसे मूव करेंगे तो ये भी मूव नहीं होगा। तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे फोटो को सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपको रैप टेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो जैसे आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो फोटो है वो मूव करना स्टार्ट हो जाएगा। और मूव करने के बाद अभी आपको यहाँ पे सबसे पहले फोटो को जो है वो क्रॉप कर लेना है। तो उसके लिए सिंपली आप यहाँ पे फोटो को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से क्रॉप वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको अपने हिसाब से क्रॉप कर लेना है। जितना भी आपको एरिया चाहिए फोटो को आप यहाँ पे कुछ इस तरह से सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे इस तरह से सिलेक्ट कर लेता हूँ, जितना भी फोटो हमको चाहिए आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। और ये सिलेक्ट करने के बाद अभी आप इंटर प्रेस करेंगे तो जैसे आप इंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ जो हमारा फोटो है वो क्रॉप हो जाएगा। और ये क्रॉप होने के बाद अभी आपको इसका जो बैकग्राउंड है वो चेंज करना है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे फोटो को सिलेक्ट करना है। तो जैसे आप फोटो को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको साइड में एक ऑप्शन दिख रहा होगा रिमूव बैकग्राउंड। तो सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो ऑटोमेटिक ये कुछ इस तरह से जो बैकग्राउंड है वो ले लेगा। लेकिन यहाँ पे आप एक चीज देखना है कि जहाँ भी आपका ग्रीन दिख रहा है उसका मतलब है कि आपका जो बैकग्राउंड है वहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो मेरा यहाँ पे ये जो क्लोथ है इसमें भी ग्रीन दिख रहा है, तो इसको हटाने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा मार्क एरिया टू कीप। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो भी एरिया चाहिए फोटो को आप यहाँ पे कुछ इस तरह से ड्रॉ कर लेना। तो जैसे आप ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे जितना भी आपको एरिया चाहिए आप यहाँ पे अपने हिसाब से रख सकते हो। तो ये एरिया जो है मुझे वो चाहिए तो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। और यहाँ पे ये कुछ इस तरह से आपको ग्रीन जब तक ना हटे आपको यहाँ पे छोड़ना नहीं है। और यहाँ पे थोड़ा सा जो माथा पे है वहाँ पे भी आ रहा है ग्रीन, तो हम यहाँ पे इसे क्लिक करेंगे इस तरह से। और यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो परफेक्ट तरीका से यहाँ पे ग्रीन रिमूव हट चुका है। और ये करने के बाद अभी आपको यहाँ पे कीप चेंज पे क्लिक करना है। तो जैसे आप कीप चेंज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि जो फोटो का बैकग्राउंड है वो रिमूव हो जाएगा। और ये रिमूव होने के बाद अभी आपको यहाँ पे फोटो को सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपको पिक्चर फॉर्मेट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको जो फोटो का जो passport size photo का जो साइज होता है उसको आपको यहाँ पे डालना है। तो उसके लिए सिंपली आप यहाँ पे हाइट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको टाइप करना है वन पॉइंट फोर इंच और यहाँ से आपको बीच में डालना है वन पॉइंट।
टू इंच, ये आपको डाल के यहाँ पे एंटर कर लेना है। तो जैसे आप एंटर करेंगे तो यहाँ पे ये passport size photo में क्रॉप हो जाएगा। और ये क्रॉप होने के बाद अभी आपको इसका जो बैकग्राउंड है वो चेंज करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पे इंसर्ट पेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ से शेप वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से रेक्टेंगल शेप को सिलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ से हम कुछ इस तरह से एक शेप क्रिएट कर लेंगे जितना भी हमारा फोटो है तो वहाँ से कुछ इस तरह से शेप क्रिएट कर लेंगे। और ये शेप क्रिएट करने के बाद अभी आपको यहाँ पे शेप आउटलाइन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको विथ पे क्लिक करके आपको यहाँ पे जितना भी स्ट्रोक लगाना हो अपने फोटो को आप यहाँ पे लगा सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे वन पीटी का जो स्ट्रोक है वो ऐड कर लेता हूँ और यहाँ से शेप फील पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको जो भी बैकग्राउंड लगाना हो आप यहाँ पे लगा सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे ये वाला कलर चूज कर लेता हूँ और ये कलर चूज करने के बाद अभी आपको इस वाले बैकग्राउंड को पीछे करना है, फोटो को आगे लाना है। तो उसके लिए हम यहाँ पे इस वाले बैकग्राउंड को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से सेव फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, जो कि पहले से ही सिलेक्ट होगा। अगर आपका सिलेक्ट नहीं है तो आप यहाँ पे सेव फॉर्मेट पे क्लिक करना और यहाँ से आपको एक ऑप्शन दिखेगा सेंड बैकवर्ड, तो सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो फोटो है वो आगे आ जाएगा और बैकग्राउंड पीछे चला जाएगा। तो इस तरह से आपको कर लेना है। और ये करने के बाद अभी आपको यहाँ पे सिलेक्शन पेन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको दोनों लेयर को कुछ इस तरह से कंट्रोल दबा के लिंक कर लेना है। और ये दोनों लिंक करने के बाद अभी आपको यहाँ पे फोटो पे राइट क्लिक करना है और यहाँ से आपको ग्रुप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से भी आपको ग्रुप पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप ग्रुप पे क्लिक करेंगे तो इससे ये होगा कि हमारा जो दोनों फोटो है वो इस तरह से एक साथ मूव करेगा। तो ये होने के बाद अभी आपको यहाँ पे फोटो को कुछ इस तरह से यहाँ पे लगाना है और ये लगाने के बाद अभी आपको यहाँ पे कंट्रोल और शिफ्ट को प्रेस करना है और इसका एक कॉपी बना लेना है कुछ इस तरह से। तो इसी तरह से आपको और एक कॉपी बनाना है, कंट्रोल और शिफ्ट दबा के इस तरह से एक कॉपी बना लेना है। और ये कॉपी बनाने के बाद अभी आप देख सकते हो कि हमारा जो फोटो है वो कुछ इस तरह से एक लाइन में तीन फोटो आ चुका है। और इसे आप यहाँ पे शिफ्ट दबा के कुछ इस तरह से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से ऊपर कर लेंगे कुछ इस तरह से। तो इस तरह से आपको कर लेना है और इसी तरह से आपको यहाँ पे नीचे भी कॉपी बनाना है। तो उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे शिफ्ट को प्रेस करेंगे और सभी फोटो को कुछ इस तरह से सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से शिफ्ट और अल्ट की मदद से इसका एक कॉपी बना लेंगे कुछ इस तरह से। तो इसी तरह से आपको यहाँ पे नीचे और भी कॉपी बनाना है। तो उसके लिए फिर से हम यहाँ पे शिफ्ट और अल्ट को प्रेस करेंगे और माउस से नीचे करेंगे तो इसका एक कॉपी बन जाएगा और इसी तरह से और एक कॉपी बना लेंगे कुछ इस तरह से। तो इस तरह से आप अपने हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट कर लेना सभी फोटो को। तो मैं यहाँ पे एडजस्ट कर लेता हूँ। तो इस तरह से एडजस्ट करने के बाद अभी आप देख सकते हो कि हमारा जो फोटो है वो कुछ इस तरह से फोर बाई सिक्स में बनके तैयार हो चुका है। तो अगर आप इसे डायरेक्टली प्रिंट करना चाहते हो तो प्रिंट भी कर सकते हो और अगर आप इसे सेव करना चाहते हो तो सेव भी कर सकते हो। तो सेव करने के लिए सिंपली आप यहाँ से फाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सेव एस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको दिस पीसी पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको जहाँ कहीं भी सेव करना हो आप यहाँ पे कर सकते हो, या फिर आपको दूसरी जगह पे सिलेक्ट करना हो आप यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जहाँ कहीं भी सेव करना हो आप यहाँ पे कर सकते हो और यहाँ से जो भी डॉक्यूमेंट में आपको सेव करना हो आप यहाँ पे कर सकते हो। तो इस तरह से आप सेव भी कर सकते हो और अगर आपको प्रिंट करना हो तो आप यहाँ पे प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से प्रिंट भी कर सकते हो। तो आज का वीडियो इसी पे था कि आप इस तरह का passport size photo कैसे बना सकते हो ms word में। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।